हेलो, नमस्ते, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम जनाब, कैसे हो आप सब? I hope so आप सभी के सभी बहुत अच्छे होंगे। सो, मैं एक नई रिएक्शन वीडियो के साथ आ गई हूँ एंड आज की जो वीडियो होने वाली है उसका टाइटल है जब मैं जिन से मिला by mufti tariq masood। I know ये बहुत ज़्यादा आपको एक्साइटेड कर देने वाला टॉपिक है। सो कौन कौन थंबनेल को देख के या भी मेरे टॉपिक को सुन के बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हुआ है कि हमें ये वीडियो फटाफट देखनी है, कब से मैं कब मैं इस वीडियो को ऑन करूँगी। सो yes, ये टॉपिक है ही ऐसा, जब मैं जिन से मिला। तो <clears throat> sorry, तो ऐसा क्या हुआ होगा जब वो जिन से मिले होंगे एंड ऐसा कैसे हो सकता है ना कि कोई जिन से मिल सकता है, मतलब क्या उस क्या हैपन हुआ होगा वो हम सुनते हैं mufti tariq masood जी के बयान में। उससे पहले सब्सक्राइब ज़रूर करें, ज़रूर ज़रूर करें, नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी ज़रूर ओपन करें ताकि आपको सारी की सारी वीडियो के जो नोटिफिकेशन है वो मिल सके। Now let's play.
तो हज़रत के जिन्नात की ठुकाई वाले वाक़यात भी उन्होंने पढ़े हुए थे। एक जिन किसी तालिब इल्म पे आ गया था, तो वो तालिब इल्म बहुत सारी जगहों पर गया, यानी उसके घर वाले लेकर गए, वो जिन उतर के नहीं दे रहा था ना। और जिन का कहना यह था मैं बांग्लादेश से आया हूँ, इसको बांग्लादेश लेके जाऊँगा मैं। <laughs> ठीक। तो हमारे हज़रत के यहाँ वो आया, तो हज़रत गए उसकी खैरियत मालूम करने के लिए, तो उस वक्त वो जिन उसके ऊपर आया हुआ था। अब जिन जब आया हुआ था तो उसने कहा कि हज़रत पे हमला करने लगा वो। तो जिन्नात से जो डरता है ना वो गया काम से, ये जहन में रखो। हज़रत ने आगे बढ़ के ना, वो हवा में उछल रहा था कमबख्त, असल में तो तालिब इल्म था लेकिन उस पर जिन चढ़ा हुआ था ना, तो वो हवा में उछल रहा है। तो हज़रत का हाथ भी माशाअल्लाह लंबा, लुधियाना के पंजाब से ताल्लुक़ था हज़रत का। होते हैं ना पंजाब के बड़े बड़े माशाअल्लाह ज़मींदार होते हैं, बड़ी बड़ी पगड़ियाँ होती हैं। तो हज़रत की हाइट भी अच्छी थी, तो हाथ भी लंबा।
हम्म
तो जैसे ही वो उछल के करीब आया, हज़रत ने एक ज़ोरदार थप्पड़ रसीद किया उसके, इतनी ज़ोर से मारा कि वो बेहोश होके गिर गया। काफ़ी देर बाद उसे होश आया, उसने कहा हम जा रहे हैं। <laughs> उसने कहा हम जा रहे हैं। और वो हज़रत का तमाचा जिन्नात में मशहूर हो गया था। उसके बाद बहुत दफ़ा ऐसा हुआ, किसी पे जिन हुआ, जिन आया, ये वाक़या हज़रत की किताब में भी लिखा हुआ है, ये हमने तो बराह रास्त सुना है।
हम्म
कई बार ऐसा हुआ कि किसी पे जिन आया, उसने हज़रत को फ़ोन किया, तो हज़रत ने कहा ठीक है मैं आ रहा हूँ। हज़रत जब पहुँचे तो बंदा बिल्कुल ठीक था। अहले खाना ने बताया कि जिन्नात ये कहकर गए हैं कि मुफ्ती रशीद अहमद साहब आ रहे हैं, हम जा रहे हैं। <laughs> मुफ्ती साहब आ रहे हैं, हम जा रहे हैं।
जा रहे हैं।
रोब बिठाओ रोब।
वाक़या आ ही गया तो अपना भी एक सुना दूँ। किसी पे जिन आया हुआ था हमारे किसी रिलेटिव पे। मैं तो ये आमिलों को मानता नहीं हूँ और ना इनके पास किसी को लेके जाने का मशवरा देता हूँ। तो जिन पे आया हुआ था उनके तावीज़ गंडे तो निकलवा के हमने सारे फिकवा दिए, हमने कहा कुछ भी नहीं है वो, लेकिन वो सच्ची मुच्ची का जिन था। <laughs> ठीक है, तो मुझे धमकी दे रहा था कि मैं तुझे छोड़ूंगा नहीं। अच्छा, ये बात भी है तकरीबन 2009 या 10 की। उस वक्त मैं बहुत ही बारीक था। जिन लोगों ने मेरा 10 साल पुराना माजी देखा है ना, उनको पता है मैं तो 2013 के बाद थोड़ा सा जिस्म पे गोश्त आया है, वरना तो कहीं गिरते थे तो डायरेक्ट हड्डी शुरू हो जाती थी, डायरेक्ट हड्डी पे चोट आती थी। बहुत पतला नहीं, बारीक। तो इतना बारीक था मैं, और जिस पे जिन आया वो माशाअल्लाह अच्छे खासे सेहतमंद थे। तो अब ऐसा ना हो मुझे जिन्नात उतारने के लिए कॉल करना शुरू कर दें, हमारे यहाँ भी आया हुआ है आप आ जाएं। तो मैं ये काम नहीं करता। ये जो मैं, मैं आपको बता इसलिए रहा हूँ कि आप यही खुद ही कर लो, ठीक है। वो शायर हैं सलमान गिलानी, बड़ा अच्छा शेर है, शेर तो याद नहीं आ रहा, उसका मफहूम याद है कि एक आदमी ने फ़ोन किया कि तेरी बीवी पे जिन चढ़ गया, किसी को कहा ना फ़ोन करके कि तेरी बीवी पे जिन चढ़ गया, घर आ। वो कह रहा है पंगा जिन ने खुद ही लिया है, <laughs> खुद ही भुगतेगा, <laughs> हमने थोड़ी कहा था। तो मैं गया वहाँ पे तो मुझे वो धमकियाँ दे रहा था, आवाज़ बदली हुई थी और धमकियाँ दे रहा था, मैं ये कर दूंगा, मैं ये कर दूंगा। अब मैं बहुत ही बारीक था, मैंने ये अपनी आस्तीनें ऐसे करके चढ़ाई। हालांकि वैसे अगर आस्तीनें उस दिनों में चढ़ाता ना तो किसी को खौफ नहीं आता, वो कहता यार अभी तक तो मामला छुपा हुआ था, हम समझे शायद कोई मसल वसल बने हुए होंगे। तो मैंने ऐसे आस्तीनें चढ़ाई, मैंने कहा तेरी ऐसी की तैसी, दो चार दफ़ा ऐसे धमकियां दी हैं बस। फिर आयतल कुर्सी पढ़ के जब फूंक लगाता था तो ऐसे लग रहा था जैसे कोई बहुत ज़ोर ज़ोर से मार रहा है, जिनको ऐसे लगता था। तो भाग गया अल्हम्दुलिल्लाह। तो इनमें ये कोई मेरा कमाल नहीं है, ये कॉन्फिडेंस का कमाल है।
यस,
तो जिनको ज़्यादा लिफ्ट बोलो नहीं कराया करें।
हंड्रेड परसेंट करेक्ट।
और इनमें अक्सर केसेस फेक भी होते हैं। हमारे यहाँ नाज़िमाबाद में एक नौजवान पे जिन चढ़ गया था, उसने उधम मचाई हुई थी। उसके रिश्तेदार उसको लेकर आ गए हमारे उस्ताद के पास कि इस पे जिन चढ़ गया, कुछ करो।
हम्म
उनको उन्होंने उसको तन्हाई में लेकर गए। अच्छा, वो जिन अरबी बोल रहा है, अब ये हैरान हो रहे हैं कि ये तो रक्षा चलाने वाला आदमी है, लड़का है, अरबी कहाँ से आ गई? तो सऊदी अरब से जिन आया है। ये जिन आया कहाँ से? अरबी जिन है।
How is it possible?
तो इन्होंने दरवाज़ा बंद करके उसकी लगाई है तबीयत से कुट।
But it can.
बोला मुझे पता है तेरे पे जिन विन नहीं है, तू सच सच बता दे मामला क्या है।
Hmm.
जब तबीयत से कुट लग, थोड़ी बहुत कुट से नहीं होता, ये बड़े ड्रामेबाज होते हैं, तबीयत से लगी है ना कुट, तो उसने बोला अच्छा मारो नहीं, आपको बता रहा हूँ, मुझे किसी से इश्क हो गया है, मैं अपने ऊपर जिन का बहाना करके मैं कहता हूँ उसके घर लेके जाओ, जब उसके घर जाता हूँ तो मैं ठीक हो जाता हूँ, तो मुझे बार बार बहाने बहाने से महबूबा के घर लेके जा रहे हैं।
Oh.
तो उन्होंने कहा कमबख्त तू अरबी कैसे बोल रहे? कह रहे फ़ज़ाइल अमाल की जो अरबी इबारतें हैं वो रट के याद की है मैंने। <laughs> ठीक है, फ़ज़ाइल अमाल से जो अरबी इबारतें हैं ना वो रट्टा लगा लगा के याद की हैं, और कुछ अरबी वरबी नहीं आती।
मुझे ना आ, मैं ऑनेस्टली बताती हूँ आपको, मैं जब भी mufti tariq masood जी के बयान सुनती हूँ तो मैं बहुत ज़्यादा, मुझे बहुत मज़ा आता है एक्चुअली इनके बयान सुनने में ना, क्योंकि इनके बयान बहुत ज़्यादा फ़नी होते हैं ना, तो बहुत ही ज़्यादा मज़ा आता है। ये जिन की बातें, अच्छा मुझे लगा कैसे तो जिन मतलब लोगों पे चढ़ती हैं ना आ, कि उनको शायद अपने वश में वगैरह कर लेती है ना, तो कहते हैं मेरे एक रिलेटिव हैं, सो उनके ऊपर जिन चढ़ा, then मैंने वो देखा था। अच्छा, तो कहते हैं मतलब आप में कॉन्फिडेंस होना चाहिए, उनसे डरना नहीं चाहिए। बहुत सही कहा, अगर हम किसी चीज़ से डरते हैं तो वो चीज़ हमारे ऊपर उतनी ही हावी होती है, इसलिए बिल्कुल सही कहा मुफ्ती तारिक जी ने कि आप जो है जिन से डरो मत, तो पूरा कॉन्फिडेंस होके उसको मतलब मारो आप लोग, है ना। तो कुछ फेक भी होते हैं, जैसे ये लड़के का वाक़या मिला कि वो फेक था, मुझे किसी से इश्क हो गया एंड ऑल, तो फेक भी बहुत ज़्यादा होते हैं ना, एंड रियल भी होते हैं। तो जो रियल होते हैं उनसे आप लोग डरो मत, पूरा कॉन्फिडेंट रहो और उसका सामना करो। तो ये उनका बयान था एंड ये था रिएक्शन। होप सो आपको रिएक्शन पसंद आया होगा। सो गाइज मिलते हैं अब हम नेक्स्ट रिएक्शन वीडियो के साथ। तब तक जो आप लोग अपना ध्यान रखें, घर पे रहें और सेफ रहें। Bye bye everyone.